तो यार बॉयज के सीजन 3 को मैंने कल ही पूरा बिंज वॉच किया। वैसे वीकली मैं देखता ही था, लेकिन मुझे लगा कि वीडियो बनाने से पहले सीजन 3 के आठों एपिसोड को एक बार में देख लेना सही रहेगा। एंड यार बोलना पड़ेगा कि रिवॉच का एक्सपीरियंस भी मेरा सही रहा। भाई ऑब्वियस है कि दोबारा देखने के बाद भी मैंने एंजॉय किया तो शो ऑसम ही होगा। वैसे यहाँ मैं पहले ये डिस्कस करना चाहता हूँ कि आखिर ये शो ऑडियंस को पसंद क्यों आ रही है। आखिर the boys ने ऐसा क्या किया है कि दूसरे सुपर हीरो जॉनरा के शोज एंड मूवीज इसके आगे थोड़े फीके से लगने लगे हैं। अगर इसको सिंगल वर्ड में बोलूं, कोई मुझे बोले कि एक वर्ड में एक्सप्लेन करो, तो यार the boys जो सीरीज है वो एक्सपेक्ट द अनएक्सपेक्टेड वाली लॉजिक को फॉलो करती है। अब मान लो कि आपको कोई बोलेगा कि एक सुपर हीरो सीरीज है, बहुत ही ऑसम है, जरूर देखना, तो सुपर हीरो सुनते ही आपके मन में क्या एक्सपेक्टेशंस होंगे कि भाई एक सुपर हीरो होगा, उसको किसी तरह की सुपर पावर्स मिलेंगी एंड वो विलन्स की धज्जियां उड़ाएगा। तो हाँ, ये टिपिकल सुपर हीरो जॉनरा से एक्सपेक्टेशन होता है। एंड यहीं पे the boys के मेकर अनएक्सपेक्टेड कर देते हैं। जैसे all humans are not good, वैसे ही all super heroes are not good. जैसे इन रियल ह्यूमंस के दो फेस होते हैं, वैसे ही यहाँ कई सुपर हीरोज के दो फेस दिखाए गए हैं। भाई देखो, दुनिया के लिए भले ही ये सुपर हीरोज हैं, बट शॉक एलिमेंट तब आता है जब सबको पता चलता है कि भाई यही सुपर हीरोज विलन्स भी हैं। और यही जो अनएक्सपेक्टेड आउटकम है, इसको लोग एंजॉय करते हैं। सही में यहाँ गुड वर्सेस एविल वाला जो कॉन्सेप्ट होता है वो फॉलो ही नहीं किया गया। यहाँ कोई कैरेक्टर गुड फील नहीं होता, बल्कि सब सेल्फिश फील होते हैं, सबको अपने काम से मतलब है। और यही सुपर हीरोज के दोगलेपन को फैंस एंजॉय कर रहे हैं। देन मुझे ये लगा कि ये शो इसलिए भी वर्क करती है क्योंकि ये ट्रेडिशनल सुपर हीरोज को ताना देती है। लगता है कि पूरी की पूरी सीन ही उनको सार्केज्म दे रही है। अब जैसे कि सुपरमैन एविल होता तो क्या होता, हमें होमलैंडर मिलता। देन सोल्जर बॉय को देखकर I am sure कि सबको कैप्टन अमेरिका की याद आई होगी। और कैप्टन अमेरिका अगर सेल्फिश सेल्फ ऑब्सेस्ड होता तो क्या होता। ऐसा सिचुएशन हमें सोल्जर बॉय की स्टोरी से भी दिखाया गया। पॉइंट यही है कि ट्रेडिशनल सुपर हीरोज के कॉन्सेप्ट को ये सीरीज एक अलग वे में दिखाती है, जिससे कि ऑडियंस एंगेज होते हैं। आपको पता नहीं होता कि इन द एंड क्या होने वाला है, क्योंकि गुड वर्सेस एविल का कॉन्सेप्ट तो फॉलो ही नहीं किया गया। भाई सही में सीजन 3 एंड होते होते सारे के सारे कैरेक्टर्स को बस अपने मोटिव से मतलब है। अब इतनी तारीफ सुनने के बाद ये मत सोचना कि ये शो परफेक्ट है, जिसमें कुछ भी कमी नहीं है। Nothing is perfect. Even season 3 में कई जगह स्टोरी लाइन कुछ खिंची हुई लगती है एंड पर्सनली मुझे स्टारलाइट का कैरेक्टर थोड़ा वीक होता हुआ लगता है। लिटरली फील होता है कि राइटर्स ने स्टारलाइट के लिए कुछ खास लिखा नहीं था, बस वो स्टोरी में थी, क्योंकि जो काम स्टारलाइट इस सीजन में की है कोई और कैरेक्टर भी कर सकता था। तो हाँ, इस कैरेक्टर में मुझे थोड़ा डाउनग्रेड फील हुआ है compare to previous season, but still थोड़ा ऊपर नीचे होने के बाद भी सिंस कॉन्सेप्ट रिफ्रेशिंग है तो ऑडियंस को पसंद आनी ही है। हाँ, वैसे सीजन 3 के एंडिंग को लेकर मिक्स्ड रिव्यूज आए हैं। एपिसोड 8 में जो हुआ उस पे लोगों का कहना है कि पूरे सीजन का कोई मतलब ही नहीं रह गया। सबका कहना है कि जहां से स्टोरी स्टार्ट हुई थी वहीं पे एंड हो गई। और सच बोलूंगा, हाँ ये फील होता है, बट स्टिल इस सीजन से होमलैंडर के कैरेक्टर का डेवलपमेंट बहुत सही वे में किया गया है। अब आप होमलैंडर के कैरेक्टर को और अच्छे से समझ पाते हो एंड उसके एक्शंस ऐसे क्यों हैं ये भी आपको पता चलता है। और हाँ, इस सीजन के एंड होते होते अब होमलैंडर के दो फेस नहीं है, मतलब वो जैसा है वैसा ही पब्लिक को दिखाता है, उसे पब्लिक के सामने अच्छा बनने का ढोंग नहीं करना पड़ता। तो हाँ, भले ये सीजन दूसरे कैरेक्टर्स को उतना लाइमलाइट नहीं देती, दूसरे कैरेक्टर्स पे उतना फोकस नहीं करती, बट होमलैंडर के लिए बहुत ही प्रॉपर डेवलपमेंट करती है, जिसके लिए fans for sure next season के लिए एक्साइटेड हैं। फैंस बस देखना चाहते हैं कि आखिर होमलैंडर के साथ होगा क्या, इसकी स्टोरी का डायरेक्शन कैसे होगा। तो हाँ, कैरेक्टर्स इंटरेस्टिंग हैं, स्टोरी बिल्कुल ही अलग वे में चलती है जो कि अनएक्सपेक्टेड है। और मुझे लगता है कि दूसरे स्टूडियोज को अब रियलाइज होना चाहिए कि इस जॉनरा के fans same story different super heroes के साथ देख देख कर बोर हो गए हैं। जहां एक नॉर्मल इंसान को सुपर पावर्स मिलते हैं, उसकी ओरिजिन होती है, जिसके बाद वो पावर्स का यूज करना सीखता है एंड अपने जैसे सिमिलर पावर वाले सुपर विलन को वो हराता है। ये स्टोरी हमने कई बार देखी है और अब बॉयज की तरह कुछ नया चाहिए। अब देखो, इससे ज्यादा मैं नहीं खींचूंगा। इन कंक्लूजन, ये सीरीज इसलिए वर्क करती है क्योंकि ऑडियंस को यहाँ कुछ नया दिया गया है जो कि रिफ्रेशिंग है। कैरेक्टर्स इंटरेस्टिंग हैं, सबका परफॉर्मेंस ऑसम है, specially Karl Urban and Antony Starr के परफॉर्मेंस के आप फैन हो जाओगे। भाई सही बोलूं तो होमलैंडर के कैरेक्टर से नफरत हो जाएगी, ऐसे इस कैरेक्टर को डेवलप ही किया गया है। तो हाँ, आपने इस सीजन को एंजॉय किया या नहीं कमेंट में जरूर बताना। और भाई अभी तक नहीं देखे तो
क्या कर रहा है यार तू? <laughs> मतलब मजाक है क्या?
लव एंड थंडर का review देखने के लिए ऊपर वाली वीडियो देखें एंड कुछ रैंडम देखने के लिए नीचे वाली। मैं जल्दी और नए वीडियो लेकर आऊंगा। Till then, be desi, be nerd.